हलो एविवन और वेलकम बैक टू एडी टेक्नोवेशन और आइम अमित और आज के इस वीडियो में हम एक और इंट्रस्टिंग वेफसाइट को रिव्यू करेंगे आज आज की वेफसाइट रिली में इंट्रस्टिंग है क्योंकि यहां पर इस वेफसाइट के जरीए मैं आपको बताता हूं जिनको लाखों लोग यूज कर रहे हैं तो उन में से ही एक और वेफसाइट आपको मैं रिव्यू कर रहा हूं आज की वेफसाइट इसलिए इंट्रस्टिंग है क्योंकि यहां पर बहुती मज़दार काम है और इसे कोई भी कर सकता है तो इसकी पूरी साथ समझाऊंगा, जैसे मैं हमेशा समझाता हूँ, पूरी concept समझाऊंगा, review करूँगा कि आप यहाँ पर काम करें, करें तो कैसे करें, और पूरी registration करके बताऊंगा आपको, तो पूरा वीडियो आखर तक देखना है, अगर आप फायदा लेना चाहते हैं, तो, okay, and यहाँ पर, अगर आप पहली बार आ रहे हैं, इस चैनल पर तो ज़रूर यहाँ पर जुड़िए, बिगोज यहाँ पर मैंना इससे पहले भी काफी सारी websites और apps शेयर की हैं, जो online earning करने के 100% genuine valid और real options हैं, तो, आप उनको देख सकते हैं, और subscribe कर लीजे, और bell button प्रेस कीजे, जिससे के आगे भी notification videos के आपको मिलते रहे हैं, okay, so let's start with red bubble, okay, आज हम बात करने वाले हैं, redbubble.com की, यह है website का नाम, इसको इस तरह से आप पहुंच सकते हैं, redbubble.com पर इस तरह का interface इसको दिखाई देगा, सामने दिखाई दे रहा है, विलकुल यही same होना चाहिए, तो आप सही website पर पहुंचे हैं, okay, तो यहाँ पर इस website पर आप जाएंगे तो आपको यह समझ में आई रहा होगा इसको देखके, यहाँ पर बहुत सारे products आपको दिखाई दे रहे हैं, और अलग-अलग category है, और बहुत ही interesting और clean सी website है, तो इसको अगर simple language में समझें, यह एक तरह की online shopping website ही, समझ लीजे आप इसको, और यहाँ पर लोग आते हैं, और अलग-अलग categories की चीज़ों की shopping करते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारी category उपर दिखाई दे रही हैं, कपड़े हैं, stickers हैं, phone covers हैं, wall art बच्चों का सामान, बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, stationary, gifts, so यहाँ पर एक जानी-मानी website है, जिससे लोग shopping करते हैं, of course यह out of India की website है, तो आप लोग इसको नहीं जानते होंगे, लेकिन विदेशों में, यह famous है, और वहाँ से लोग काफी इसको shopping करते हैं, okay तो इस website पर आप कैसे अरनिंग करेंगे, उसका पूरा concept समझाँगो और आपको कैसे कमाने का मौका मिलेगा, तो पहले तो इस website का concept आपको यह समझ में, यहाँ पर online shopping होती है, लोग यहाँ पर shopping करते हैं, अब यहाँ पर जो products दिखाएते रहे हैं, यह shopping कोछ अलग तरह से हैं, देखे, generally हम जो Amazon of Libcard पर करते हैं, वो तो आप पता ही है, सभी लोग इंडिया में जो कर रहे हैं, या जाता है, एक तरह से print किया जाता है, और जब वो sale हो जाते हैं, तो उससे आप जिसे कई लोग यहाँ पर earning करते हैं, तो यहाँ पर आप जितनी भी accessories और जितनी भी चीज़ें आप देखोगे, उन पर जो print हैं, वो किसी ना किसी ना यहाँ पर upload किये हैं, और उनी को क्या करना है, कि आपको कुछ designs बना कर, you have to upload some designs and upload on this website, यहाँ पर आपको कुछ designs create करने हैं, यह गबराने वाली बात नहीं है, कि design create करने हैं, you don't know about designing, अगर आप designing नहीं भी जानते हैं, तो मैं आपको option बता दूँगा कि कोई भी इतनी आसानी से mobile से design कर सकता है, आजकल के time में, पहले जैसा नहीं है कि जब photo shop के जरीए या बड़े-बड़े software के जरीए designing होती थी, आजकल हम mobile से ही बड़ी आसानी से designing कर सकते हैं, और इसके लिए कोई उमर का भी foundation नहीं है, कोई आपको बहुत बड़ी qualification नहीं चाहिए, वो मैं बताऊंगा कैसे करना है, so first of all, यहाँ पर आपको design upload करने हैं, और वो design सभी products पर आ जाते हैं, एक सबसे बड़े अच्छी चीज़ी है, कि ना केवल एक product पर, बलकि जितने भी product हैं, उन सभी पर वो design आ जाते हैं, जैसे कि अगर आपने एक design बनाया, वो pillow cover पर भी दिखाई देगा, bottles पर भी होगा, t-shirts पर भी होगा, and जितने भी products न उस पर adjust होके set हो जाता है, तो इस से जिस category में भी जो भी product sale होता है, उससे आपको जो earning होती है, वो आपका profit हो जाती है, वो आपको मिलता है यहाँ पर, तो concept समझ में आ गया, बिल्कुल सीधा साथा concept है, मैं उसको बहुत simple कर दिया, और बिल्कुल यह गभराने की जुरूद नहीं है, कि मुझे डिजाइनिंग नहीं आती या ऐसा कुछ है, तो बिल्कुल ज़रा देखें, मैं आपको समझाऊंगो कि कैसे आप यहाँ पर कर सकते हो काम, अगर आपने कुछ भी नहीं आता है, आपको डिजाइनिंग का, तो भी आप कर सकते हो, ओके, so let's discuss about this, यह तो concept की बात हो गई, अब यहाँ पर हर website की तरह registration होता है, तो sign up का button है, हर website की तरह, यहाँ पर आपको इस पर click करना है, sign up के button पर, and what you have to do, register on this website, first of all, आपको यहाँ पर register करना है, बहुँ छोटा सा registration है, email डालना है अपना, अपना username डालना है, और password डालना है, अब username में आप कोई अच्छा सा नाम select कीजेगा, जो थोड़ा, you know, English type का हो, क्योंकि वहाँ पर जो foreigner से जो देखेंगे, जो यहाँ पर खरीदेंगे, वो एक अच्छा नाम देखेगा, तो वो जो आपकी profile देखते हैं, तो उनको connect होने में मदद मिलती है, तो यह मेरा suggestion है, आप हलाकि जो भी चाहें अपना username रख सकते हैं, तो email, username और password आपको यहाँ पर करना है, आपका बनाना है, और sign up के इस बटन पर click कर देना है, जैसे ही आप sign up कर लेते हैं, बस registration हो गया आपका, इतना सा registration है, free है अब आपके दिमाग में आ रहोगा, कि मैं कैसे यहाँ पर अपने जो design है, वो upload करूँगा, और किस तरह से वो सारी चीज़ों पर आएंगे, क्या होगा, तो वो process समझाऊंगो, तो इसके लिए यहाँ पर आप जब अंदर पहुँच जाते हैं यहाँ पर धेर सारे design आपको दिखाई दे रहे होंगे, बहुत ही interesting तरीके से लोग यहाँ पर design बनाते हैं, और अलग-अलग artist हैं, देखिए, उनके नाम है, यहाँ पर artist to follow, अब आप इनको देखकर बिलकुल ना घबनाएं, कि बिकॉस यह आपको लग रहा होगा, कि बड़े मुश्किल है design, लेकिन इसको बनाने के बस तरीके होते हैं, और आपको थूड़ इसी creativity के जरीए, आप यह कर सकते हैं, मैं बताऊंगा आपको यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ पर जो design है, वो कैसे upload करेंगे, तो यहाँ पर आपको यह option दिखाई दे रहा है, उपर की तरफ देखी, यहाँ पर profile वाला, यहाँ पर click करेंगे, तो यहाँ पर आपकी सारी चीज़ें दिखाई देंगे, और आपको यहाँ add new work, इस पर आपको click करना होगा, ओके, आ आप अपना manage portfolio कर सकते हैं, मतलब यहाँ से आप अपना जो, मैं आपको बता देता हूँ पहले, देखें, यहाँ manage portfolio clear, आप click करेंगे, तो आप अपना जो भी सारी चीज़ें हैं, वो यहाँ पर दिखा सकते हैं, और अपने जो भी आप upload करेंगे, designs वगरा, उसको maintain कर सकते है यहाँ पर आपकी profile दिखाई दे रही है, manage portfolio में, तो profile पर जाकर अपना जो photo लगाना है, और आपको जो भी settings करनी है, अपना एक तरह से देख सकते हैं, यहाँ चोटा सा आपका logo, मतलब जो आपका logo जैसा हो सकता है, वो design कर सकते हैं, आप अपना भी photo लगा सकते हैं, तो यह सब आप कर लीजेगा, profile वगरा, मैं main चीज़ आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो है खास, तो यहाँ पर अब add new work पर हम सारी चीज़े देख सकते हैं, मैं back चला जाता हूँ आप से, तो हम जहाँ पर थे वहीं पहुँच रहे हैं, फैले से, ठीके, तो यहाँ पर इस क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको add new work, इस पर क्लिक करना है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर इस तरह का option आएगा, और यहाँ पर दो option है, आप इस वाले option को चूज करें, upload to all products, यानि कि आप जो design यहाँ पर डालेंगे, वो सभी products पर upload हो जाएगा, automatically set हो चाहे वो कोई भी चीज़ हो, तो इस पर हमको click करना है, यहाँ पर मैंने click कर दिया, you can see, और अब यह सीधा मुझे ले गया है, जहां से मैं अपना design upload कर सकूँ, तो यहाँ से मैंने design upload, जो मैंने बना रखा है, इसको मैंने ले लिया यहाँ से, और यहाँ पर इसको upload मैं कर तो देखे, upload होना शुरू हो गया है, और यह upload complete हो गया है, ठीक है, यह देख लिए, मेरा design आ गया है, जो मैंने यहाँ पर लिखा था, अब आप देखेगा कि इस तरह से interesting तरीकी से यहाँ पर set होता है, आप यहाँ से देखे, इसका चाहे तो color भी change कर सकते हैं, कोई भी color मे यह logo ले लिया है, और यहाँ पर देखे, title आपको डालना है, जैसे कि यहाँ पर मेरा, जो है, वो music lover के लिए है, यह logo, या यह जो design, sorry, तो यहाँ पर आप title में डाल देंगे, music lover, t-shirt for music lover, आप कुछ भी डाल सकते हैं आपर, okay, t-shirt for music lover, या फिर आप कुछ भी डाल सकते हैं, music lover, basically, music lover ही डाल दीजे, मैं आपको example दे रहा हूँ, जब आप यहाँ पर product देखेंगे, तो आपको पता चलेगा, लोग कैसे यहाँ पर title डालते हैं, आप वो check कीजिएगा website पर, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, इसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ tags लगाने हैं, music lover t-shirts, music lover, you know, mug, music lover stationary, इस तरह की कई चीजे हैं, तो मतलब आप tags लगाएंगे न, तो इसका मतलब यह है कि लोग जब यहाँ पर search करते हैं, तो इसी type से search करते हैं, माली जिए किसी को music पसंद दे, तो t-shirts for music lovers, या फिर कोई search करेगा, t-shirts for, sorry, stationary for music lovers, या इसी तरह का कोई भी तो वो tag आपको यहाँ पर लगाने हैं, और वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी, तो यह चीज़ मैं अभी केवल आपको example के तौर पर बता रहा हूं, आप बहुत अच्छे से इसको कीजिएगा, सारे product देखीएगा, यहाँ पर सबने कैसे नाम डाला है, कैसे अभी फिलाल मैं केवल आपको समझाने के लिए यहाँ पर यह बता रहा हूं, तो मैंने अभी छोटा सा केवल एक एक word का ले लिया है, और जितना अच्छा डालेंगे, उतना ही जहाँ पर better रहेगा, तो देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने यह चीज़ की है, वो सभी चीज तो मैं इसको ले लेता हूं, थोड़ा वीडियो लंबा होगा, इसलिए आप समझ लें, मैं पूरी process बता रहा हूं, तो अब यह यहाँ पर आ गया है, देख सकते हैं, आप यहाँ पर यह चोटा सा दिखाई दे रहा है, तो आपको इसको set करना है, कि कहां पर ले जा सकते है हैं, कैसे कर सकते हैं, अभी यह चुकि मैंने छोटा सा लोगों लिया था, तो यह इस पर बहुत छोटा देखाई दे रहा है, आप और इससे बड़ा size कर लेंगे, तो यहाँ पर उससाप से रहेगा, तो product के हिसाप से भी आपको समझना है, यह आपको दीरे-दीरे करते करत हैं, यहाँ पर, horizontal कर सकते हैं, इसको vertical कर सकते हैं, color बदल सकते हैं, टी-shirts का color बदल सकते हैं, यहाँ पर, तो यह सारी चीज़ें आपर देख रहे हैं, आप ऐसा हो जाएगा, मैं आपको केवले समझाने के लिए हैं, इसलिए मैंने एक छोटा सा चीज ली है, और यह चीज यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, तो यह से किसी भी product पर आप जैसे sticker है, sticker पर कितना अच्छा रहा है, यह mobile cover पर देखे कितना अच्छा रहा है, मैं आपको बता दूँ यहाँ पर, देखे आप, तो आपको यह देखना है कि किस product पर, किस तरह की चीज़ों पर set होगा, देखे सबी चीज़ों पर यह मेरा logo आपको दिखाई दे रहा होगा, या जो मैंने design किया है, अब यह मैंने चोटा logo था, इसलिए यह कुछ चीज़ों पर बहुत चोटा दिखाई दे रहा है, और कुछ चीज़ों पर बहुत सही आ रहा है, तो अब आपको यह इस सापसे designs बनाने ह हैं और इस तरह से हर कैटेगरी में यह प्रॉडक्ट इस टाइप का बिग सकता है तो यह मेरा एक आपको बताने का तरीका था आप इससे और अच्छी इमेज अप्लोड कर सकते हैं मैंने सरफ एक और जब भी पर्चेस करता है तो उसका जो प्रॉफिट है वो आपको मिल जाएगा जैसे कि यहाँ पर हर तरह के प्रॉड़क्ट की कीमत है मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे हर प्रॉड़क को आप करेंगे तो क्लोधिंग की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर हम जब भी जो कीमत है उसके हिसाब से आपको profit मिलता है यहां पर और यह आपको कैसे आएगा कैसे आपके account में मिलेगा वो भी समझा दूँगा मैं आपको तो फिलाल यह इस तरह से प्रोडक्स हैं यहां पर you can see मैं आपको दिखा रहा हूँ थोड़ा सा समझ लें अच्छे से और सभी चीज़ें आपर देख सकते हैं और इनकी कीमत भी यहां पर आपको मिल जाती है तो देख सकते हैं यह 29 डॉलर यह आपको जादा लगेगी लेकिन वहां के इंट्रस्टिंग होते हैं फैशन में तो हम अगर विदेश हों की बात करने तो वहां का इससाब कताब अलग रहता है तो आप समझ गया होंगे तो किस तरह से यह सैल होंगी और फ्रिस पर आपको प्रॉफिट मिलेगा अब आपको में जानना होगा हमारे पास पैसे कैसे आ यह सब आपका कवर फोटो और प्रोफाइल फोटो आप लगा लीजेगा यह सिंपल चीजे हैं जो हम पेस्बुक और आने जगहां पर करते ही हैं तो इतनी बड़ी चीज नहीं है मैं पेमेंट की खासकर बता देता हूं इस पर आप जाएंगे यहां पर तो यहां पर आपक पर आपको बिल्कुर सही डालनी है और गेटिंग पेड का जो ऑप्शन है यहां पर देखिए कैसे लेना चाहते हैं तो आप यूएस डॉलर में पेमेंट लेंगे हैं ना यूएस डी में और और भी करनसी हैं यहां पर इंडिया की नहीं है लेकिन आप यूएस डॉलर में ले सकते हैं तो आपको मैं बताऊंगा कैसे ले सकते हैं तो यहां दो अप्शन दिये गए हैं डिपॉजट इंटू माइ वेरिफाइड पेपल अकाउंट तो अगें यहां पर आपके पास पेपल का अकाउंट होना चाहिए मैंने आपको पहले भी बताया है कि पेपल पर आ आई बटन में उसकी लिंक बिल जाएगी या इस वीडियो के end में आपको उसका link दिखाई देगा तो वो देख ली जगा कैसे PayPal पर free account बना सकते हैं और international payment जो है वो dollars में ले सकते हैं ओके तो यहां से आप यह select कर लेंगे deposit वाला यह option और यह verify PayPal account पर जब आप click करेंगे तो आपको जो आपका email है जो यहां पर आप बनाएंगे PayPal पर वो डालना होगा और आपका account यहां पर verify हो जाएगा और बड़ी असानी से जो भी आपकी कमाई होगी directly PayPal में यहां पर आ जाएगी और यहां से आप अपने bank account में automatic transfer होता रहेगा वो तो यह वीडियो आप देख लिएजेगा PayPal पर account बनाने का वो भी मैंने डाला हुआ है channel पर तो आप देख लिएजेगा उसको भी upload किया हुआ है मैंने ओके तो यह एक basic process मैंने आपको समझा दी है बहुत सारी आपको आप अगर गूगल प्ले स्टोर में जाएंगी तो आज आपको धेरों ऐसी एप मिल जाएंगी जहाँ पर आप designing कर सकते हैं वो भी मैं बता देता हूँ आपको थोड़ा सा देख लें जहाँ पर इत्मनान से वीडियो लंबा हो सकता है लेकर आपको पूरी इंफरमेशन में शेयर कर रहा हूँ तो गूगल प्ले स्टोर में जब आप अपने मुबाइल में जाएंगे और मुबाइल से भी चला सकते हो और आप यहाँ पर कोई भी डाले माल लीजिए तो यहाँ पर सब आपको मिल जाएगा इनमें आप देखेंगे के बड़ी आसानी से आपको सब चीज़े सेट हैं बस आपको सीधा डिजाइन बनाने हैं और अपने आप डिजाइन क्रियेट होते जाते हैं यहाँ पर इस तरह के बहतरीन डिजाइनस आप यहाँ पर बना सक मैं design बना कर यहाँ पर upload कर सकते हैं अगर कुछ लोग interesting होते हैं बहतरीन design बनाईए और कुछ भी selling होती है तो dollars में earning होगी तो dollars definitely बहुत ज़्यादा कीमत है हमारे यहां के Indian currency से तो जो भी आएगा वो आपके लिए benefit है क्योंकि free में जो कुछ हो रहा है वो आपके लिए bonus ही होता है of course मैं यह नहीं कह रहा है कि आप लाखों कमा कर करोड़ पती बन जाएंगे जैसा मैं कभी भी नहीं कहता कोई shortcut नहीं है मेहनत यहाँ पर भी है लेकिन एक interesting तरीके से काम है और करते रहिए आपके लोग मज़ा भी आएगा और सीखने को भी मिलेगा और कुछ earning हो जाती है तो वो तो बहुत अच्छा है तो मैंने कोशिश की आपको इसको समझाने की I hope मेरा राय भी दे दी मैंने अब बाकी आपका decision है तो आप इसी तरह के और interesting videos अगर देखना चाहते हैं तो जरूर यहाँ पर channel से जुणे मैं इसी तरह आगे share करता हूँग information आप like करें video को share करें और subscribe करें और bell बटन ज़रूर दबाएं थैंक यू take care